Good morning students, welcome to kids millennium school class LKG subject math. Today we will do put the sign greater than, less than and equal to. So let's start, यहाँ पर हम दिखेंगे, यहाँ पर कौन सा नमब लिखा है? 104 और इधर 103. 104, 103 से बड़ा नमबर होता है, बिग नमबर होता है, तो इसलिए यहाँ पर greater than का sign लगेगा. Next, 110 और इधर 111. 110, 111 से छोटा नमबर होता है, तो इसलिए यहाँ पर less than का sign लगेगा. Next, 120 और इधर 120. 120 और 120 दोनों same नमबर है, दोनों equal नमबर है, तो यहाँ पर equal का sign लगेगा. Next, 135 और इधर 134. 135, 134 से बड़ा नमबर होता है, बिग नमबर होता है, इसलिए यहाँ पर greater than का sign लगेगा. Next, 146 और इधर 147. 146, 147 से छोटा नमबर है, तो इसलिए यहाँ पर less than का sign लगेगा. Next, 150 और इधर 150. इधर भी 150 है, और इधर भी 150 है. दोनों नमबर same है, दोनों नमबर equal है, तो यहाँ पर equal का sign लगेगा. Next, 127 और इधर 126. 127, 126 से बड़ा नमबर है, बिग नमबर है, इसलिए यहाँ पर greater than का sign लगेगा. Next, 139 और इधर 140. 139, 140 से चोटा नमबर है, इसलिए यहाँ पर less than का sign लगेगा. Next, 149 और इधर 149. 149, 149 दोनों same number है, दोनों equal number है, तो यहाँ पर equal का sign लगेगा. Next, 105 और इधर 104. 105, 104 से बड़ा नमबर है, बिग नमबर है, इसलिए यहाँ पर greater than का sign लगेगा. Next, 117 और इधर 118. 117, 118 से चोटा नमबर है, इसलिए यहाँ पर less than का sign लगेगा. Next, 121 और इधर 121. 121, 121 दोनों same number है, दोनों equal number है, इसलिए यहाँ आपर equal का sign लगेगा. So students, you will do this work in your math notebook. Thank you.